Manikarnika के पिछले Episode में Tulsi Ram जी ने दो बातों का खास जिक्र किया है। पहली बात तो ये कि मुगल शासक Aurangzeb ने ये प्रणाली शुरू की थी कि कुछ संस्कृत मठों को अनुदान दिया जाए, जिसे आज भी शायद आ, कुछ समाज सेवी मुस्लिम संगठनों ने जारी रखा है अनुदान देने की प्रणाली को संस्कृत मठों को। और दूसरा महत्वपूर्ण जिक्र वे इस बात का करते हैं कि दंगों में किस प्रकार के हथकंडे अपनाए जाते हैं उन्हें भड़काने के लिए सांप्रदायिकता को, और किस प्रकार गरीब लोग जो हैं वे इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। तो अब हम वहां से आगे का प्रकरण शुरू करेंगे। उधर फरवरी 1969 का नौ प्रांतों वाला मध्यावधि चुनाव समाप्त हुआ और कांग्रेस लगभग हर जगह सत्ता में वापस आ गई। वे बोलते हैं कि पहली बार नौ जगह से कांग्रेस हारी थी, लेकिन जल्द ही उन सभी जगहों पर, सीटों पर, राज्यों पर चुनाव दोबारा हो गए। किंतु उत्तर प्रदेश में डामाडोल स्थिति बनी रही। Banaras की कचहरी में जब वोटों की गिनती चल रही थी, मेरे साथ गोरख Pandey सुबह से शाम तक वहीं डटे रहे। अंतोतगत्वा रुस्तम सैटिन चुनाव हार गए, जिससे मैं बहुत दुखित हो गया था। उनके विरोध में जनसंघ के शचीन्द्र नाथ बख्शी चुनाव जीते थे। बख्शी एक स्वतंत्रता सेनानी थे, किंतु सांप्रदायिक शक्तियों के साथ चले जाने के कारण उनकी छवि बहुत खराब हो गई थी। फिर भी हिंदू वोटों के ध्रुवीकरण के कारण वे चुनाव जीत गए, जिसका एकमात्र कारण था शहर दक्षिणी क्षेत्र में मुसलमानों का कम्युनिस्ट पार्टी को समर्थन देना। चुनावों के बाद दल बदल का एक भीषण दौर शुरू हुआ। चरण सिंह कांग्रेस पहले ही छोड़ चुके थे। उन्होंने भारतीय जनता दल बीकेडी बना लिया था, जिसकी उत्तर प्रदेश में खूब चर्चा थी। पूर्वी यूपी में यादव लोगों की बहुतायत थी। वे लोग चरण सिंह को यादव समझकर उनके साथ हो गए थे। यादवों की ये विचित्र समझ थी, क्योंकि चरण सिंह शुद्ध जाट थे। जाट से जाटव। चरण सिंह ने अजगर यानी अहीर, जाट, गूजर तथा राजपूत का नारा देकर जातीय ध्रुवीकरण को अपने पक्ष में करने की कोशिश की थी। और इसी चीज का जिक्र आवारा भीड़ के खतरों के एक राजनैतिक लेख में हरिशंकर परसाई जी ने भी किया है, जिसके वीडियो को आप सुन सकते हैं स्क्रॉल डाउन करके। लेख का जो नाम है, विषय है, वह मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि सभी लेख जो है वे अपने नामों के साथ ही सूचीबद्ध किए गए हैं। लेख है, विषय है स्वस्थ सामाजिक हलचल और अराजकता। इसमें भी सेम यही बात हरिशंकर परसाई जी ने लिखी है। और जहाँ आपकी जानकारी दुरुस्त कर दूँ कि जगह जगह Tulsi Ram जी ने हरिशंकर परसाई की व्यंग्यों की खासी विशेषता के साथ कहा है कि वे उनके नियमित पाठक हैं या उनके कायल हैं व्यंग्यों के। तो पहले शायद लोगों को ये सब बातें समझ में ना आई हो, लेकिन आज राजनीति के इन सारे प्रसंगों को समझकर, जानकर आप उन लेखों पर पुनः लौट सकते हैं जिनकी वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ। हो सकता है अब वे लेख आप लोगों की समझ में आ जाएँ। अच्छे खासे चुटीले अंदाज में हैं, हंसाते भी हैं और राजनीति की समझ को बढ़ाते भी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। वे जोड़ तोड़ में माहिर थे, जिसके कारण पुनः मुख्यमंत्री बन गए। उनकी जुगाड़ राजनीति के कारण तत्कालीन सोशलिस्ट पार्टी के नेता राज नारायण चरण सिंह को चेयर सिंह कहकर संबोधित करते थे। ये वही दौर था जब भारतीय राजनीति में आया राम गया राम की अवधारणा उमड़कर सामने आई थी। हुआ यह कि हरियाणा में गयाराम नामक एक विधायक थे, वे 24 घंटे के अंदर तीन बार दल बदल लिए थे। अतः उन्हीं के नाम पर आयाराम गयाराम प्रसिद्ध हुआ था। दल बदल के कारण उत्तर प्रदेश की विधानसभा में पहली बार मारपीट की परिपाटी शुरू हुई थी। इन चुनावों के बाद देश की राजनीति में एक बड़ा उबाल उस समय आया जब 20 जुलाई 1969 को प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 14 बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण कर दिया। साथ ही उन्होंने राजाओं को दिए जाने वाले प्रीवी पर्स की समाप्ति की भी घोषणा कर दी। और वहीं एक अन्य लेख में हरिशंकर परसाई जी ने आवारा भीड़ के खतरों की बात कर रही हूँ। उनका जो लेख संग्रह है 28 लेखों के को संग्रहित किया गया है उस पुस्तक में। आचार्य नरेंद्र देव और समाजवादी आंदोलन लेख का विषय है ये, जो हरिशंकर परसाई जी की आवारा भीड़ के खतरों में है। उसमें भी राजनेता राजनारायण चरण सिंह को चेयर सिंह कहकर संबोधित करने की बात को हरिशंकर परसाई जी ने भी उद्धृत किया है। और साथ ही ये जो उत्तर प्रदेश की विधानसभा में पहली बार मारपीट हुई है, उस प्रकरण को भी उन्होंने उसमें इंक्लूड किया है। हालाँकि साफ़ तौर पर नाम इस तरीके से नहीं रखा है, लेकिन उनको पढ़कर लेखों को आप पूरा अंदाज़ा लगा सकते हैं। और यहाँ पर तो Manikarnika में तो Tulsi Ram जी ने पूरा प्रसंगों को नाम सहित, पूरे ब्यौरे सहित लिखा है। तो दोनों को आप मैच करके उन्हें आसानी से समझ सकते हैं। उन पर लौटिएगा ज़रूर, क्योंकि आवारा भीड़ के खतरों के सभी लेख बेहद उम्दा और हंसाने वाले हैं। और वहीं पर हरिशंकर परसाई ये भी कहते हैं कि जाति आधारित राजनीति यहाँ से शुरू हो गई। होना तो ये चाहिए था कि पढ़ने लिखने के बाद जात पात टूटनी चाहिए थी, लेकिन हुआ ठीक इसके विपरीत। ऐसा भी हरिशंकर परसाई जी ने उस लेख में उद्धृत किया है।
आज़ादी के बाद ही प्रीवी पर्स के रूप में तमाम पूर्व राजाओं को बड़ी धनराशि मुआवजे के रूप में दी जाती थी। इतना ही नहीं, हत्या जैसे अपराधों के लिए भी उन पर मुकदमे दायर नहीं किए जा सकते थे। मतलब देश आज़ाद हो गया, आज़ादी मिल गई, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें जस की तस चल रही हैं अंग्रेज़ी शासनकाल के खत्म होने के बाद भी। इन कदमों के कारण इंदिरा गांधी को देश भर में हद से ज़्यादा लोकप्रियता मिली थी, किंतु कांग्रेस के अंदर दक्षिणपंथी नेताओं ने विद्रोह कर दिया था, जिससे पार्टी दो भागों में बट गई। उसी समय तत्कालीन वित्त मंत्री मोरारजी देसाई को इंदिरा गांधी ने मंत्रिमंडल से बर्खास्त कर दिया था। कांग्रेस के दक्षिणपंथी गुटों में देसाई के अलावा एस निजलिंगप्पा कांग्रेस अध्यक्ष, नीलम संजीव रेड्डी, ए के पाटिल जैसे नेता शामिल थे। जिस दिन बैंकों का राष्ट्रीयकरण तथा प्रीवी पर्स खत्म करने की घोषणा की गई, ठीक उसी दिन उत्तर भारतीय राज्यों से सीपीआई से संबद्ध ऑल इंडिया स्टूडेंट्स फेडरेशन का Banaras में सम्मेलन हो रहा था। यह सम्मेलन लक्सा स्थित एक धर्मशाला में आयोजित किया गया था। राष्ट्रीयकरण आदि की घोषणा होते ही सम्मेलन में एक प्रस्ताव पारित करके उसका स्वागत किया गया तथा हम लोगों ने एक जुलूस निकालकर इंदिरा गांधी के प्रति समर्थन का इजहार किया था। जुलूस लक्सा के रामापुरा गिरिजाघर चौमुहानी गोदौलिया विश्वनाथ गली होते हुए दशाश्वमेध Ghat पर समाप्त हुआ था। यह जुलूस स्वतः स्फूर्त था, जिसके लिए पार्टी की राय नहीं ली गई थी, क्योंकि हमारी राजनीतिक समझ ये थी कि पहली बार इंदिरा गांधी ने सामंतों तथा पूंजीपतियों के खिलाफ कुछ सशक्त कदम उठाया था। ये वही दिन था जब अमेरिका का अपोलो 11 नामक अंतरिक्ष यान तीन यात्रियों को लेकर चाँद पर गया था। उसमें से नील आर्मस्ट्रांग पहली बार चाँद पर उतरे थे। दो अन्य अंतरिक्ष यात्री थे, एल्ड्रिन तथा लेवेल। वे अंतरिक्ष यात्री चाँद की मिट्टी ज़मीन पर लाए थे। चाँद पर मानव के प्रथम कदम का समाचार Banaras के अखबारों में बड़ी बड़ी सुर्खियों में छपा था। अखबार अमेरिका की तारीख, तारीफ़ करते नहीं थकते थे। उसी समय आर्मस्ट्रांग ने धरती पर अमेरिका, अमेरिकी कंट्रोल सेंटर को सूचना भेजकर कहा कि उन्होंने ज्यों ही चाँद पर कदम रखा, उन्हें वहाँ एक चमक दिखाई दी। इसके आगे का प्रसंग पढ़ेंगे तो आप हँसते हँसते लोटपोट हो जाएँगे। मेरी मजबूरी है स्क्रीन पे, मैं हंस नहीं सकती, वरना प्रसंग ही कुछ ऐसा है। सुनिए।
ज्यों ही उन्होंने चाँद पर कदम रखा, उन्हें वहाँ एक चमक दिखाई दी। ये समाचार को पढ़कर Banaras के एक ज्योतिषी शास्त्री जी ने बयान दिया, मनुष्य के पापी कदम पड़ते ही चंद्र देवता निकलकर भाग गए, इसीलिए वहाँ चमक हुई थी। धर्मप्रिय नगरी होने के बावजूद Banaras के अंत अधिसंख्य लोग शास्त्री जी के बयान को झूठा तथा अटकलबाजी बताने लगे थे। माफ़ कीजिएगा, गला ठीक होने में थोड़ा टाइम लगता ही है, खांसी जाने में। उस दिन मैंने देखा कि BHU के अनेक छात्र इस प्रश्न पर बहस करते हुए ज्योतिषी के प्रति Banaras की वही पुरानी प्रचलित गाली भो और ड़ी के बीच स का इस्तेमाल करने में जरा भी नहीं हिचकते थे। और ना ही इस तरह के प्रसंगों को उद्धृत करने में Tulsi Ram जी हिचके हैं। अपोलो वाली घटना के साथ उसी दिन घटित एक अन्य घटना से मैं बहुत उत्तेजित था। वह घटना थी सोवियत संघ द्वारा लूना खोद नामक मानव रहित अंतरिक्ष यान का चाँद पर उतारा जाना। लूना भी चाँद की मिट्टी खोदकर ज़मीन पर लाया था। उन दिनों अमेरिका तथा सोवियत संघ के बीच कोल्ड वॉर अपनी चरम सीमा पर थी। अतः BHU के छात्र इन्हीं खेमों में बटे हुए थे। उठते बैठते जब भी बहस होती, मैं हमेशा सोवियत वैज्ञानिकों की उपलब्धि को ज़्यादा चमत्कारिक बताता और कहता कि जिस चाँद की मिट्टी को अमेरिका ने मानव भेजकर मंगवाया, सोवियत संघ ने उसे मात्र एक मशीन द्वारा संभव बना दिया। विशेष रूप से BHU के कैफेटेरिया में बहस के दौरान मैं छात्रों को बताता कि सोवियत संघ स्पेस साइंस अर्थात अंतरिक्ष विज्ञान का जनक है, क्योंकि 1957 में उसने पहली बार अंतरिक्ष में स्पुतनिक नामक उपग्रह सफलतापूर्वक भेजा था, जिस पर अमेरिकियों को विश्वास नहीं हो पाया था। बाद में जल्दबाजी में अमेरिका में एक उपग्रह अंतरिक्ष में भेजा, किंतु मिनटों में ही वह गिरकर नष्ट हो गया, जिस पर न्यूयॉर्क टाइम्स ने हेडिंग दिया था, फ्लॉपनिक, यानी ध्वस्त हो गया। तो स्पुतनिक का ये व्यंगात्मक वर्जन फ्लॉपनिक। Tulsi Ram जी की जो ये Aatmkatha है, उसकी सबसे खास विशेषता यह है कि वे जो भी बात कहते हैं उसका रेफरेंस भी साथ साथ उसी समय देते हुए चलते हैं, जिसे आप क्रॉस चेक कर सकते हैं डेट वाइज। डेट लिखना वो कभी नहीं भूलते कहीं भी। बहुत रेयर ओकेजन होगा जब उन्होंने ठीक से डेट ना देके ये कहा होगा कि जैसे फरवरी के पहले महीने के कुछ दिन। तो ये इनकी सबसे बड़ी खासियत है कि रेफरेंस भी साथ साथ देते चल रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा कोई चीज़ को ढूँढने की ज़रूरत नहीं है। मैं ढूंढती हूँ क्योंकि मेरी जो पॉलिटिकल समझ है, खासकर इस दौर की, वो बहुत अच्छी नहीं है। तो मुझे थोड़ी मशक्कत ज़्यादा करनी पड़ती है चीज़ों को समझने और समझकर उसकी व्याख्या आप लोगों के सामने करने के लिए। अदरवाइज़ हर चीज़ की वे खुद ही रेफरेंस देते हुए चल रहे हैं, चाहे वे बौद्ध धर्म की शिक्षाओं का रेफरेंस हो उसको और साथ साथ उसको आज के संदर्भों में जोड़ते हुए भी चलते हैं, जिससे कि बात बहुत आसानी से समझ में आ जाती है पढ़ने वालों को। चलिए, चूँकि मैं सोवियत क्रांति के प्रभाव से कम्युनिस्ट बन गया था, इसलिए सोवियत संघ मेरी बहसों में हमेशा सर्वोपरि होता था, जिसके कारण अनेक छात्र मुझे रूसी एजेंट बताते थे। किंतु मैं इस तरह के कथनों को कभी बुरा नहीं मानता था, क्योंकि सोवियत संघ का कट्टर समर्थक होने को मैं एक सच्चे कम्युनिस्ट की निशानी मानता था। इस बीच देश की राजनीति में बड़ी तेज़ी से ध्रुवीकरण उभरकर उस समय सामने आया जब भारत के तीसरे राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन की मृत्यु के बाद 24 अगस्त 1969 को नए राष्ट्रपति का चुनाव हुआ। उस राष्ट्रपति में कांग्रेस के आधिकारिक उम्मीदवार नीलम संजीवा रेड्डी थे, जो दक्षिणपंथी माने जाते थे। किंतु इंदिरा गांधी ने वराह व्यंकटगिरी को अपना उम्मीदवार बनाया था। इस दौरान कांग्रेस की राजनीति में तूफ़ान सा आ गया था। इंदिरा गांधी ने अंतरात्मा के आवाज़ पर वीवी गिरी को वोट देने की अपील की थी। अंतोदगत्वा पूरा देश दक्षिणपंथी एवं वामपंथी ध्रुवीकरण के बीच बट गया था। मुझे लगता है नेहरू जी की समझ के साथ साथ इंदिरा जी की समझ भी नेहरू जी की समझ से इन्फ्लुएंस थी कि दक्षिणपंथी ताकतों को यदि थोड़ा भी ढील दी गई तो वे किस कदर अपना फैलाव करेंगे। शायद इस चीज़ का अंदाज़ा इंदिरा जी को भी था। कांग्रेस के अंदर सिंडिकेट यानी दक्षिणपंथी गुट, सिंडिकेट दक्षिणपंथी गुट है। मुझे याद आता है इसे सिंडिकेट बैंक। हो सकता है वह इन्हीं सब लोगों का रहा हो। सिंडिकेट यानी दक्षिणपंथी गुट जनसंघ आरएसएस की प्रथम पार्टी तथा चक्रवर्ती राजगोपालाचारी के नेतृत्व वाली राजाओं की स्वतंत्र पार्टी रेड्डी के साथ हो गई। वहीं सीपीआई, सीपीएम, सोशलिस्ट पार्टी आदि इंदिरा गांधी गुट के साथ थे। इसका परिणाम यह हुआ कि गली गली में राष्ट्रपति चुनाव की धूम मच गई। ध्रुवीकरण की खबरों से भारत के तमाम अखबार भरे पड़े रहते थे। BHU के छात्रों के बीच दिन रात ध्रुवीकरण पर बहसें होती।
इन बहसों में मैं भी बड़ी सक्रियता से हिस्सा लेता था। इस चुनाव में सीपीआई सबसे ज़्यादा मुखर हो उठी थी। पार्टी के चेयरमैन श्रीपाद अमृत डांगे देश भर में घूम घूम कर वीवी गिरी के समर्थन में जनसभाएँ करने लगे थे। इतनी गहमा गहमी किसी भी राष्ट्रपति के चुनाव में आज तक नहीं देखी गई। डांगे अपनी सभाओं में नेशनल बुर्जुआ, बुर्जुआजी यानी राष्ट्रीय पूंजीपति वर्ग की अवधारणा पर विशेष विश्लेषण करते। वे कहते कि नेशनल बुर्ज, बुर्जुआजी पूंजीवाद का समर्थक होने के बावजूद उपनिवेशवाद तथा साम्राज्यवाद का विरोधी होता है, जिसके कारण उसकी भूमिका प्रगतिशील हो जाती है। इसीलिए कम्युनिस्ट पार्टी नेशनल बुर्जुआजी का समर्थन अवश्य करे। इस अवधारणा को और साफ़ करते हुए उनका कहना था कि कांग्रेस के अंतर्गत इंदिरा का गुट नेशनल बुर्जुआजी की श्रेणी में आता है तथा सिंडिकेट गुट साम्राज्यवाद समर्थक है। तो ये एक जो बेसिक डिफरेंस है उसको यहाँ पर डिस्कस वे कर रहे हैं कि किस प्रकार जो कांग्रेस पार्टी है वे रईसों की पार्टी तो दोनों ही है, लेकिन ये साम्राज्यवाद की घोर आ, मतलब और उपनिवेशवाद की विरोधी है कांग्रेस पार्टी। और सिंडिकेट गुट जो कि दक्षिणपंथी विचारधारा वाला लिखा गया है इसमें, वे जो है वे अपना जो ताकत है सामंतशाही उसमें ज़्यादा यकीन रखता है। तो ये यहाँ पर बेसिक डिफरेंस दिया गया है। एक वो आ, फ़िल्म आई थी फना, आमिर खान और काजोल की, उसमें एक बड़ा अच्छा डायलॉग था कि यदि दो सही रास्ते हों तो उनमें से जो ज़्यादा सही हो उसे चुनना चाहिए और जो दो गलत रास्ते हों तो जो कम गलत हो उसे चुनना चाहिए। तो यहाँ पर कांग्रेस जो है वो कम गलत पार्टी है, बस यही कहने का मतलब है। अतः नेशनल बुर्जुआजी का समर्थन देकर साम्राज्यवाद समर्थक गुट की राजनीति को परास्त करना चाहिए। डांगे का यह विश्लेषण लेनिन द्वारा किए गए नेशनल बुर्जुआजी के उस विश्लेषण से बिल्कुल मेल खाता था जिसे उन्होंने 1920 में मॉस्को में संपन्न कम्युनिस्ट इंटरनेशनल की दूसरी कांग्रेस में प्रस्तुत किया था। उपनिवेशवाद का विश्लेषण करते हुए लेनिन ने कहा था कि गांधी जी के नेतृत्व वाली कांग्रेस आंतरिक मामलों में पूंजीवाद का समर्थक होने के बावजूद उपनिवेशवाद का विरोधी है, इसलिए वह नेशनल बुर्जुआजी की श्रेणी में आती है। कि मतलब पूंजीवाद का तो समर्थक, समर्थन है इन्हें, क्योंकि गांधी जी के बनने में बिरला का बहुत बड़ा हाथ रहा है।
और उन्होंने विरोध भी उपनिवेशवाद का किया था, सत्ता का हस्तांतरण। ये एक शैलो वाटर में की गई बातें हैं, जबकि अंदर गहरे में बैठ करें तो आपको असल बात समझ में आएगी। अतः कम्युनिस्ट उपनिवेशवाद को समाप्त करने के लिए गांधी जी को अवश्य समर्थन दें। लेनिन तथा डांगे का यह राजनीतिक विश्लेषण मेरे मस्तिष्क में एकदम समा गया था। मैं छात्रों तथा पार्टी कैडरों के बीच इस अवधारणा का खूब प्रचार करता। इस तरह राष्ट्रीय तथा अंतरराष्ट्रीय कम्युनिस्ट आंदोलन में नेशनल बुर्जुआजी की अवधारणा का मैं प्रबल प्रचारक बन गया, जिस पर मैं आज भी कायम हूँ। इस पूरी राजनीतिक प्रक्रिया के दौरान वीवी गिरी चुनाव जीत गए। उनके चयन से देश भर में एक नया उल्लास फैल गया था। देश में समाजवाद की अवधारणा बड़ी तेज़ी से उमड़कर जनता के सामने आई थी, जिस पर सिंडिकेट के नेता एस के पाटिल ने कहा था, समाजवाद मेरी लाश से गुजरेगा। उनके इस कथन के बाद मुंबई से प्रकाशित होने वाले साप्ताहिक अखबार ब्लिट्स के संपादक आर के करंजिया ने एक फ़ोटो छापा, जिसमें एस के पाटिल झुककर नेहरू जी के जूते का फीता बाँध रहे थे। उस समय समाजवाद पर की गई टिप्पणी से पाटिल की खूब खिल्ली उड़ाई गई थी। तो मैंने पहले ही कहा कि एक खासियत है कि वे साथ साथ रेफरेंस देते चल रहे हैं कि किस संदर्भ में कौन सी टिप्पणी किस अखबार में छापी गई, उसका पूरा पूरा ब्यौरा इसमें उन्होंने दिया है। इन सभी ब्यौरों के चलते थोड़ी सी जो लंबाई है Aatmkatha की वे बढ़ गई है, लेकिन इससे इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि हमें रेफरेंस को कहीं भी ढूंढना नहीं पड़ता। वे आपके सामने हमेशा रहते हैं और आप उसे आसानी से समझ लेते हैं जब वे इन्हीं रेफरेंसेस को आज की राजनीति में आप अगर जोड़कर देख लें। तो इसमें काफ़ी महत्वपूर्ण बातें दी गई हैं, जिसको मैंने और भी ज़्यादा सरलीकरण करते हुए फना के एक छोटे से डायलॉग से आपको समझाया है। तो सिर्फ़ उन बात को ध्यान में यदि रखेंगे तो ये प्रकरण आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं Tulsi Ram जी। तो इसी के साथ ही Episode यहाँ समाप्त होता है। अगला Episode काफ़ी महत्वपूर्ण Episode है, तो उसे मिस ना करें। इसी के साथ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। धन्यवाद।